प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज महाराष्‍ट्र के नासिक में सत्ताईसवें राष्‍ट्रीय युवा महोत्‍सव का शुभारंभ करेंगे। वे युवाओं के आदर्श स्वामी विवेकानंद की जयंती पर आयोजित राष्‍ट्रीय युवा दिवस पर राष्ट्र के युवाओं को संबोधित भी करेंगे। पांच दिनों के इस महोत्सव की थीम है मेरा भारत विकसित भारत एट दो हजार सैंतालीस, युवाओं द्वारा युवाओं के लिए।
का तपोवन मैदान सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव के उद्घाटन समारोह के लिए पूरी तरह तैयार है। बारह जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती पर इस महोत्सव का शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा। प्रधानमंत्री का ये निरंतर प्रयास रहा है कि युवाओं को देश की विकास यात्रा का अहम हिस्सा बनाया जाए। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे इस आयोजन को सफल बनाने के लिए नियमित रूप से समीक्षा बैठकें कर रहे हैं।
नेशनल यूथ फेस्टिवल में पूरे देश भर से युवा आएंगे और पार्टिसिपेंट कम से कम आठ हजार लोग इसमें शामिल होने वाले हैं और हजारों की तादाद में लोकल जो आर्टिस्ट हैं, लोकल स्पोर्ट्समैन है, वो सब इसमें शामिल हो जाएंगे।
इस महोत्सव के दौरान सांस्कृतिक प्रदर्शन, स्वदेशी खेल, भाषण, युवा कलाकार शिविर, पोस्टर मेकिंग, कहानी लेखन, युवा सम्मेलन, खाद्य महोत्सव सहित विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इस बीच प्रतिभागियों ने भी अपनी प्रतिभा से दुनिया को रोमांचित करने के लिए कमर कस ली है।
मैं यहाँ पे बहुत खुश खुश हूँ क्योंकि पहली बार ऐसा कुछ एक्सपीरियंस करने को मिल रहा है मुझे।
हम यहाँ पर सारे आर्टिस्ट मुंबई से, नासिक से, पुणे से, पूरे महाराष्ट्र के जो टैलेंट है, डांसर्स, जिम्नास्टिक, योगा के आर्टिस्ट है, मलखम है, क्लासिकल डांसर्स है, स्केटर्स है, सारे आर्टिस्ट को लेके यहाँ पर आए हैं। बहुत एक्साइटेड है।
नासिक नगर निगम ने भी आयोजनों के लिए पर्याप्त व्यवस्था की है। पीएम एक मेगा रोड शो भी करेंगे और प्रसिद्ध कला राम मंदिर जाएंगे और राम कुंड में पूजा करेंगे। प्रधानमंत्री पुरोहित समाज से बातचीत भी करेंगे।
यहाँ सब जगह पर राममय वातावरण हो गया है। एक दूसरी बात ऐसी है कि नासिक जो है, ये नासिक अनादिकाल से सर्वप्रथम प्राचीन तीर्थ क्षेत्र है।
इस वर्ष राष्ट्रीय युवा महोत्सव की मेजबानी महाराष्ट्र कर रहा है। राष्ट्रीय युवा महोत्सव का मकसद युवाओं को एक ऐसा मंच प्रदान करना है जहां देश के विभिन्न क्षेत्रों के युवा एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना से अपने अनुभव साझा कर सकें और एकजुट होकर राष्ट्र की नींव मजबूत कर सकें।